नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त संचित, स्वागत करता हूं knowledge gate यूट्यूब चैनल के ऊपर। इस प्लेलिस्ट में बात कर रहे हैं Software Engineering के बारे में और इस वीडियो में स्पेसिफिकली डिस्कस करने वाला हूं spiral model. तो right now we are discussing software development life cycle. Already previous videos में प्लेलिस्ट के अंदर मैं वाटरफॉल और प्रोटोटाइपिंग पे बात कर चुका हूँ। Now let's talk directly मुद्दे की बात करता हूँ, कैसे काम करता है, क्या आइडिया है spiral model. देखिए, Barry Boehm, it's a very very important name. कभी कभी ऐसा होता है कि मैं साइंटिस्ट को भी इंट्रोड्यूस करता हूँ। So this is image of Barry Boehm. और Software Engineering आप पढ़े और ये शब्द आप ना सुने, ये बहुत रेयर बात है। तो spiral model तो इन्होंने दिया ही दिया, आगे जाके हम बात करेंगे, बहुत सारे काम किए। वेरिफिकेशन वैलिडेशन की कैसी standard definition, are we making the product right, are we making the right product, Barry Boehm ने ही दी है। कोकोमो मॉडल का आपने नाम सुना होगा, कॉस्ट, टाइम, स्पेस, वो सब एस्टिमेट कर पाना, वो भी पूरा बैरी बोहम ने ही पूरा डिराइव किया। तो बहुत सारा काम किया है, फिलहाल इस आइडिया पे कॉन्सेंट्रेट करता है। So Barry Boehm recognized the project risk factor into a life cycle model and the result was a spiral model presented in 1986. तो थोड़ी सी बैकग्राउंड यहाँ समझिए। दो तीन प्रॉब्लम थी। जब वाटरफॉल था वो तो इनिशियल मॉडल था, उसमें इंप्रूवमेंट्स हुए, then हमने प्रोटोटाइपिंग करनी शुरू कर दी, तो जो स्टार्टिंग प्रॉब्लम थी वो रिजॉल्व हो गई। एक तो अगेन आपको ध्यान रखना है, प्रोटोटाइप के अंदर भी जो कस्टमर का फीडबैक है, जो चेंजेस हैं, वो थ्रू आउट द प्रोजेक्ट नहीं थे, वो स्टार्टिंग में ही थे। मैं प्रोटोटाइप बनाऊंगा, चार बार बनाऊंगा, जब तक आपको बात समझ नहीं आती। एक बार आप प्रोटोटाइप ओके कर देंगे ना, तो मैं वो जाके बनाना चालू कर दूंगा। उसके बाद कस्टमर का थ्रू आउट द डेवलपमेंट कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं है। और बाद में आप बोलो नहीं नहीं ये नहीं वो करो, अब नहीं हो सकता सर, जब एस आर एस फाइनल हो गया। दूसरी एक और बात, रिस्क। देखो समय के साथ जब हमने डेवलपमेंट करना स्टार्ट किया ना सॉफ्टवेयर के अंदर, तो बहुत सारी प्रॉब्लम समझे। बनाते बनाते बीच में इतनी गड़बड़ हो जाती थी कि हमें रीस्टार्ट करना पड़ता था। आईबीएम की एक बड़ी इंपॉर्टेंट रिसर्च पब्लिश्ड है, लेकिन general in eighties and nineties around for hundred project there are 96 restart. ये बीच में जाके इतना मैसी हो गया कि यार दोबारा से शुरू करते हैं। कुछ प्रोजेक्ट कंप्लीट नहीं होते थे, अलग अलग तरह के रिस्क हैं। टेक्नोलॉजी पे काम किया, करने की कोशिश कर रहे थे, कर ही नहीं पाए। सोशल रिस्क और उसके बाद इकोनॉमिक रिस्क, जिस क्लाइंट के लिए बना रहे थे क्लाइंट का ही दिवाला निकल गया, जो कंपनी बना रही थी उसका दिवाला निकल गया। बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स हैं। तो कंक्लूजन ये निकला जो बैरी बोहम को समझ आया कि खासकर जो बड़े लेवल के प्रोजेक्ट्स हैं, जो बड़ी कंपनीज डेवलप कर रही हैं, उनको रिस्क एनालिसिस पे एक इंपॉर्टेंट काम करना चाहिए। जितने भी बड़े रिस्क हो सकते हैं जो सॉफ्टवेयर की सक्सेस को थ्रेटन करते हैं, उन पर हमें पहले से काम करके चलना है, ताकि बाद में ऐसा ना हो कि सारा एफर्ट करने का भी फाइनली सॉफ्टवेयर बन ही ना पाए। तो अगर spiral model के बारे में दो बातें सिर्फ आपको याद रखनी है, तो पहली बात रिस्क को कंसीडर करना, रिस्क को स्टडी करना, उसको अर्ली स्टेजेस पे ही हटा देना, ये पहली बार स्पाइरल ने कंसीडर किया। दूसरा, throughout the life cycle customer का इन्वॉल्वमेंट रखना, ये भी पहली बार स्पाइरल ने किया। तो मैं अब आपको लेके चलता हूँ स्पाइरल के एग्जैक्ट आइडिया पे। यहाँ देखिए, पहले इस ग्राफ को देखिएगा, बाकी सब उसका एक्सप्लेनेशन ही है।
तो इस पूरे ग्राफ को हमने चार पार्ट में डिवाइड किया। यहाँ से शुरू करते हैं, ध्यान रखिए, कुछ लोग समझ नहीं पाते चालू कहाँ से करना है। So this is number one, this is number two, this is number three and this is number four. तो सबसे पहले नंबर वन में जो भी आपके ऑब्जेक्टिव डिटरमाइंस करने हैं, जैसे इसको अभी हम पहले बोल रहे थे ना, फिजिबिलिटी स्टडी करना है या एसआरएस पे डिस्कशन करना, वो जो करना है आपने स्टेज वन पे आप करेंगे। देन स्टेज नंबर टू पे आइडेंटिफाई द रिस्क इन्वॉल्व। तो जो भी रिस्क एनालिसिस हमें करनी है वो कहाँ होगी, वो अब होगी हमारी स्टेज टू पे। तो ऐसा नहीं एसआरएस होती हमने बनाना शुरू कर दिया, जितने भी फैक्टर्स हो सकते हैं। अब फॉर एग्जाम्पल मान के चलिए अभी आजकल लड़ाई चल रही है, रशिया की वॉर चल रही है ना यूरोप के साथ और यूक्रेन के साथ। सपोज करो कोई कंपनी, इवन माइक्रोसॉफ्ट में भी developing number of projects for some Russian company, और अभी यूएस बैन लगा दे, हो गया ना प्रॉब्लम। क्या इस समय कोई नया प्रोजेक्ट लेना चाहिए? पता नहीं आगे क्या कंडीशन होगी। तो इस तरह के और बहुत सारे आइडियाज हो सकते हैं। तो वो सारे रिस्क आइडेंटिफाई करना, अगर रिस्क इतना ज्यादा है कि उस पर कुछ काम करके उसको सॉल्व किया जा सकता है तो सॉल्व करना, वरना समझना कि नहीं सर हम आगे कंटिन्यू नहीं कर सकते। जब ये सारे रिस्क एनालिसिस आप कर लेंगे, then only you go to step number three where you develop and test. तो डेवलप एंड टेस्ट मतलब सारी चीज फिर यहीं पे आप हम डिजाइन भी कर रहे हैं, हम कोड भी कर रहे हैं, हम टेस्टिंग भी कर रहे हैं, और फाइनली जाके ये ये लेके पहुंचेंगे किसके पास, कस्टमर के पास स्टेज फोर में, प्लान द नेक्स्ट इटरेशन. अब ये हम इसको दिखाएंगे, इसका मतलब यहाँ पे क्या है, कस्टमर का लगातार इन्वॉल्वमेंट है। ये फाइनल रिलीज नहीं है, हम दिखाएंगे देखो भाई ये बनाया है, अब बताओ उसमें क्या क्या चेंजेस करने हैं, वी आर ओके, जो मन में आ रहा है बोलते जाओ। कस्टमर बोलेगा नहीं लग तो अच्छा रहा है बट ये ऐसा ये ऐसा ये ऐसा ये ऐसा, ठीक है, will take all of them and then मान लीजिए अभी मैं यहाँ तक आया हूँ, मैं फिर कंटिन्यू करूंगा। अब कस्टमर ने जो चेंजेस बोले हैं उनको फिर से प्लानिंग करेंगे, फिर देखेंगे सेकेंड इटरेशन में इसका कोई रिस्क तो नहीं है, क्या पुराने जो रिस्क हमने सेटल कर दिए थे दोबारा कोई फिर से तो नहीं आ रहा। If all of this thing are settled then again I will go to step number three, फिर से मैं डेवलप करूंगा, टेस्ट करूंगा, कोड करूंगा, इंप्लीमेंट करूंगा, फिर आऊंगा कस्टमर के पास कि सर अब देखिए अभी अच्छा लग रहा है क्या, कह रहा है बाकी सब ठीक है, एक हल्की सी कमी रहेगी भाई वो भी पूरा करेंगे, फिर जाएंगे अगले फेज में, फिर वो कमी जो कह रहा है उसकी प्लानिंग करेंगे, फिर रिस्क एनालिसिस करेंगे, फिर डेवलप करेंगे, फिर उसके पास जाएंगे। और ये कब तक चलने वाला है, जब तक कस्टमर बोले नहीं बस यही फाइनल प्रोडक्ट था चाहिए, और वहीं पे हम मान लेंगे कि ऑफिशियल रिलीज हमने कर दिया। तो क्या यहाँ पर कस्टमर का थ्रू आउट द डेवलपमेंट इन्वॉल्वमेंट है? हाँ है ना। क्या कस्टमर डेवलपमेंट के दौरान भी अपनी रिक्वायरमेंट चेंज कर सकता है? जी हाँ कर सकता है। प्रॉब्लम इसके अंदर दो तीन, अभी मैं पॉइंट बाय पॉइंट भी जाऊंगा। ये जो हर फेज में मैं कस्टमर से रिव्यू करा रहा हूँ ना, मैं रिलीज नहीं कर रहा। ऐसा भी हो सकता था ना मैं हर इटरेशन में रिलीज भी करता चलूं कि उसका काम भी होता रहे, फिर हम आगे भी बात करते रहे। नहीं, रिलीज मैं सबसे बाद में करूंगा। तो ये थोड़ा सा प्रॉब्लम है जो समय के साथ आजकल हमने चेंज कर दिया, जहाँ हम वर्जन बाय वर्जन रिलीज करते रहते हैं। दूसरा, ये बहुत खुशी की बात नहीं है, जितने ज्यादा सर्किल आप लगाते जाओगे कॉस्टिंग भी तो बढ़ रही है ना।
तो ये जो लूप है जो स्पाइरल की तरह नजर आ रहा है, हमें नहीं चाहिए कि स्पाइरल बहुत ज्यादा आगे जाए, हमें चाहिए कि जल्दी से काम करके इसको खत्म कर दें। तो I go one by one. Radial dimension जो है वो कॉस्ट रिप्रेजेंट कर रहा होता है, हर कंप्लीट 360 रिवॉल्यूशन जो है वो एक साइकिल को रिप्रेजेंट करता है। चार फेजेस मैंने आपको बता दिए, पहले प्लानिंग करना, देन रिस्क एनालिसिस जो स्पाइरल का सबसे इंपॉर्टेंट फेज है, देन इंजीनियरिंग करना and then finally customer evaluation कराना कि ये डन हो गया या कुछ और करें। एडवांटेजेस बात करें, जैसे मैं आपसे बोल रहा हूँ, early frequent continuous feedback from the customer throughout the development. It's a very very important advantage from the customer perspective. जब लगातार ये सब होगा और खासकर बड़े लेवल की कंपनीज में हम ये काम करेंगे तो हम ऐसा मान सकते हैं कि मैनेजमेंट और quality control, correctness, cost, schedule, ये सारी चीज़ें कहीं ना कहीं इम्प्रूव्ड होंगी। रिस्क एनालिसिस पे क्योंकि हम अच्छे से काम कर रहे हैं तो बाद में टोटल सब कुछ होने के बाद भी ना एकदम से चीज़ें फेल हो जाएं ऐसे चांसेस रिलेटिवली कम होंगे। एडवाइजेबल भी तभी है। क्या कोई बहुत छोटे मोटे प्रोजेक्ट के लिए आपको स्पाइरल यूज करना चाहिए? नहीं। तो खासकर जहां millions of dollars, billion of dollars involve हो, बड़ी बड़ी कंपनीज हो, ज़्यादा लोग इन्वॉल्व हो, वहां पे it is always advisable that you must do the risk analysis. Yes, now coming to disadvantage, जो बोल रहा हूँ अगेन, छोटे प्रोडक्ट के लिए सुटेबल नहीं है। दूसरा, रिस्क एनालिसिस करनी कैसे है वो भी बड़ी एक प्रोफेशनल आइडिया है, उसके बारे में तो हम बात नहीं कर रहे हैं ना अभी फिलहाल यहाँ पे कि बेरी बॉम ने बोला क्या, रिस्क एनालिसिस होगी कैसे। तो उसके लिए भी जो लोग हैं बड़े ट्रेंड होने चाहिए, एडमिनिस्ट्रेटिव अंडरस्टैंडिंग ज़्यादा होनी चाहिए। तो छोटी कंपनी रिलेटिवली उस लेवल की एनालिसिस कर भी नहीं पाएगी। लाइक दिस, मैं एक छोटा सा एग्जाम्पल कोट कर दूं। मान लीजिए अगर एक घर बनाना है, छोटा सा घर आम शहर में, कस्बे में, गांव में बना रहे हैं, क्या घर बनाने से पहले अर्थक्वेक की कोई बहुत बड़ी एनालिसिस करते हैं हम लोग कि भूकंप आएगा, कितने रेक्टर पैमाने तक आएगा तो ये बिल्डिंग सर्वाइव करेगी? भाई दो मंजिल की बिल्डिंग बना रहे हैं, चार कमरे, जैसे तैसे पैसे इकट्ठा करके घर बनाने की हिम्मत करिए, पर काहे का रिस्क एनालिसिस? अगर युद्ध हुआ और पाकिस्तान ने गोला मारा और ये you know यहाँ पे आके गिरा तो इस ये घर कितना लोड झेल पाएगा, नहीं जरूरत है उसकी। लेकिन अगर आप एक डैम बना रहे हैं तो, अगर आप बड़ी मेट्रो, बड़ी बिल्डिंग बना रहे हैं तो आपको अर्थक्वेक एनालिसिस करनी पड़ेगी। आप समझ रहे हैं? तो छोटे प्रोजेक्ट में उसकी वैल्यू नहीं, बड़े में वैल्यू है, like this. And you know थोड़ा कॉम्प्लेक्स है, टाइम कंज्यूमिंग है, प्रिडिक्शन करना, एस्टिमेशन करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है, पता नहीं स्पाइरल कब तक चलेगा, तो मेरी पूरी टीम मेस्ड अप रहेगी। अगर कोई अगला प्रोजेक्ट मेरे पास आ रहा है मैं उसको लूँ ना लूँ, वो सारी चीज़ें हमें कंसिडर करनी पड़ेंगी। एंड अगेन जैसा मैंने बोला है, स्पेसिफिक एक्सपर्टीज चाहिए, हर कोई रिस्क एनालिसिस कर नहीं सकता। सो ये एक आइडिया था। एक छोटा सा पॉइंट मैं और ऐड कर दूं।
एक आइडिया कहीं कहीं मैंने इस पर क्वेश्चन देखा है यूनिवर्सिटी एग्जाम के लिए, I don't think it is that important, win win spiral model. तो बस जल्दी से ब्रीफ में समझा देता हूँ। लॉजिक ये है, ज़्यादातर केस में जब हम डेवलपमेंट की बात कर रहे हैं, Software Engineering की बात कर रहे हैं, एक ही आदमी को हीरो मान के चल रहा है, वो कौन है? वो है हमारा क्लाइंट। लेकिन अगर किसी कंपनी को लॉन्ग रन में ग्रो करना है, हैप्पी रहना है, चीज़ों को आगे लेके जाना है, तो क्या सिर्फ क्लाइंट खुश होना चाहिए कि हमारा डेवलपर भी खुश होना चाहिए? डेवलपर भी खुश होना चाहिए। तो यहाँ पर हम मानते हैं क्लाइंट की तो विन कंडीशन सब ध्यान रखते हैं, डेवलपर की विन कंडीशन भी ध्यान रखनी चाहिए कि अगर सॉफ्टवेयर टाइम पे शेड्यूल के साथ विद इन बजट कंप्लीट हुआ तो डेवलपिंग टीम को क्या मिलेगा, उनके क्या विन कंडीशंस है, उन विन कंडीशंस को भी ध्यान रखना, कस्टमर को भी ध्यान रखना। That is like a win win spiral model. If I got one more example, मान लीजिए ओला ओला है, उबर है, कैब्स वगैरह आप यूज करते हैं, और जब कैब राइड आपकी कंप्लीट होती है ना, then you give some rating to the driver, है ना, जो भी आप रेट करना चाहें फ्रॉम वन टू फाइव आप कर सकते हैं। कुछ लोगों को नहीं पता होगा कि कैब ड्राइवर भी हमको रेट करता है। क्या ज़रूरी थोड़ी है कि हर बार कैब ड्राइवर ही अच्छा ना हो, है ना, या उसका ही फीडबैक देना चाहिए। कुछ लोग बड़े इरिटेटिंग होते हैं, बेफालतू में लड़ते हैं और डिलेज कराते हैं, अजीब अजीब इंस्ट्रक्शन बीच में कुछ चेंज कर रहे हैं, परेशान कर रहे हैं, छुट्टा नहीं है, ये वो डरा रहे हो अलग अलग तरह से, वो भी आपको रेटिंग देता है। सो उबर को भी पता, फॉर एग्जाम्पल सुबह का ट्रैफिक ज़्यादा है और मेरे पास दो कस्टमर हैं, एक है 4.9 रेटिंग वाला और एक है 3.1 रेटिंग वाला, तो ऑब्वियसली मैं पहले इसको कैब दूंगा, ये ज़्यादा लॉयल है, रिलायबल है, अच्छा कस्टमर है रिलेटिव टू दिस। तो ऐसा करके ये जो विन विन सिचुएशन है वो सिर्फ अपने कस्टमर की नहीं, अपने ड्राइवर का भी ध्यान हम रख रहे हैं, like this. So this is idea. I hope ये बात समझ आई होगी। यहाँ तक आए हैं तो वीडियो को लाइक जरूर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को ठोक दीजिए सर, बिकॉज लगातार यूनिवर्सिटी एग्जाम, कॉम्पिटिटिव एग्जाम, हर किस्म का कंटेंट ला रहे हैं और जब तक आप सब्सक्राइब नहीं करेंगे हम ग्रो नहीं कर पाएंगे, तो और आगे काम करेंगे कैसे। यस, भगवान आप सभी को खुश रखे। जय हिंद, जय भारत।